हेलो एब тебе हमारी तीन एंप है पुछान साइंस प्लस पहली एप जिस जिसमें हम इडिकल फार्मासी और से नरसिंग के वीडियो लेक्छर स्टर्ड प्रोवाइब करते हैं दूसरी हमारी एप है पुछन साइंस जिसमें हम NEET related video lectures, live classes और study material प्रोवाइट करते हैं और तीसरी हमारी app है बुशन साइंस exam जिसमें हम various exams की test series प्रोवाइट करते हैं including your pharmacy, nursing, medical, government, non-government, H&E exam. Thank you. परिचाय Sir, हम एक फल के अंदर बीज क्यों पाते हैं? शाम, पादपों में लेंगिक प्रजनन के बाद ही बीज विक्सित होते हैं. लेंगिक प्रजनन क्या होता है, Sir? दो युगमकों की मिलने से एक नया जीव उत्पन होता है. इस प्रक्रिया को लेंगिक प्रजनन कहते हैं. सर, पादप का कौन सा भाग लेंगिक प्रजनन में हिस्सा लेता है? बेटा, पुश्प पादपों के लेंगिक अंग होते हैं, इसलिए ये लेंगिक प्रजनन में हिस्सा लेते हैं ये सुन्दर पुश्प, फल और बीच के रूप में कैसे प्रजनन करते हैं? ठीक है, आओ, हम पुश्पी ये पाथपों में लेंगिक प्रजनन के बारे में विस्तार से जानते हैं उद्देशे इस पार्ट के अंद में आप निम्निकरने में सक्षम हो जाएंगे एक पुश्प के हिस्सों की पहचान करना पुंकेसर की सनजना और लगु बीजानों धानी की प्रक्रिया को समझना जायांग की सनजना और गुरु बीजानों धानी यानी बीजांड की प्रक्रिया को समझना परागन को समझना और परागन के विभिन कार्गों की पहचान करना निशेचन के प्रकारों को समझना भुरून पोश, भुरून, बीज और फल के विकास को समझना पुष्प के हिस्से पुष्प अंगों की तीन प्रमुक्ष्रेणिया हैं प्रजनन अंग, मादा प्रजनन अंग, नर और गैर प्रजनन अंग प्रजनन अंग, मादा अंडप या स्त्रीकेसर वर्तिकाग्र, वर्तिका अंडाशय, बीजांड प्रजनन अंग, नर पुँख केसर, पराकोश डंठल तंदू यानि फिलामेंट, पराक गैर प्रजनन अंग, पंखुडी यानी दलपुंज, रस यानी वाहिदल, टेपल्स निशेचन पूर्व घटनाए पुषपी पातपों में लेंग एक प्रजनन में निशेचन से पूर्व निम्न घटनाए होती हैं लगुबी जानु धानी और पराकण का विकास गुरुबी जानु धानी एवं मादा युक्मकोद भिद का विकास पुंकेसर और पराकोश की सनजना पुंकेसर में लंबा एवं पतला डंठल तंतु यानि फिलामेंट तथा दुईपालिक सनजना पराकोश होती है पराकोश की सनजना दुईपालिक पराकोश दो कोश्ट होते हैं पराकोश में चार विवर या लगू पीजानु धानी होते हैं जो पराक पुटी यानि पॉलन सेक्स के रूप में विक्सित होते हैं लगू पीजानु धानी और पराक कन का विकास लगू पीजानु धानी पराकोश में प्रतेक दुईगुनित मात्रे कोश का अर्द सूत्री विभाजन द्वारा चार आगुनित लगू पीजानु या लगू पीजानु चतुश्क का निर्मान करती है हर आगुनित लगुबी जानू एक विस्तृत धीवार पर पनपते हैं और सूत्री विभाजन के द्वारा पराग कन बनाते हैं पराग कन नर युग्म कोद्भित का प्रतिनेधित्व करता है इसमें दो सते ही भित्ती होती हैं बाहेचोल और अंताचोल बाहेचोल में रंद्र होते हैं जिन्हें जनन छिद्र कहते हैं पराग कन के परिपक्व होने पर उसमें दो कोशिकाएं काईक कोशिका और जनन कोशिका समाहित होती है जायांग और बीजांड की संधचना जायांग जायांग इस्तरी जनन अंग का प्रतिनिधित्व करता है इसके तीन भाग होते हैं वर्तिकाग्र, वर्तिका, अंडाशय इसके अंदर एक गर्भाशयी कोहा यानि कोश्ठक होती है जिसमें एक-एक अपरा यानि नाड इस्तित होती है अपरा से गुरू पी जानुधानी या बीजांड निकलता है बीजांड एक अध्यावरणी गुरू बीजानुधानी है इसमें बीजांड काए होता है जो एक या दो अध्यावरण या संदक्षक आवरण से घिरा होता है बीजांड के अंग बीजांड वरिंत हाइलम यानि फैनिकल संदिरेखा यानि रेफ बीजांड काय, भुरून कोश, अध्यावरण यानी इन्टी जुमेंड्स, बीजांड द्वार यानी माइक्रोपाईल और निभाग यानी कहलचा. गुरू बीजानु जनन और माधा यग्मकोद्भित का विकास गुरू बीजानु जनन की प्रक्रिया विक्सित होते, बीजांड के बीजांड काय के अंदर घटित होती है. एक प्रासूतक कोशिका बीजांड काय में बीजांड द्वारी शीर्ष पर विभाजित होती है. एक प्रासूत किये कोशिका वाहे भित्तिये कोशिका और आंतरिक बीजानों जन कोशिका में विभाजित होती है। यानि अप ब्रेस्ट हो जाते हैं। कोशिका अंड उपकरण का निर्मान करती है। तीन प्रती व्यासांत एंटी पोडाल कोशिकाएं निभागी चोर पर होती हैं। केंद्रिये कोशिका में दो ध्रुविये न्यूकलियाई होती हैं। परागण पुष्पों में परागोश एवं वर्ती कागर एक दूसरे के पास अवस्थित होते हैं। और स्वपरागण या ओटोगेमी को सुलब कराते हैं। सजात पुष्पी परागण एक ही पादप के एक पुष्प के पराकड़ों का दूसरे पुष्प के वर्ती कागरों तक का इस्थानांतरन होता है। पर निशेचन इसमें भिन पातपों के पराकोश से भिन पातपों के वर्ती कागरितक पराकड़ों का इस्थानांतरन होता है। परागण के अभी कर्मक या कारक परागण अभी कर्मक ऐसा कारक होता है जो एक इही प्रजाती के पातप के पुष्प में पराक को नर्से मादा के प्रजनन अंक तक इस्थानांतरित करता है। परागण के अभी कर्मक में शामिल हैं वायू, जल, कीडे यानी कीठ, तितली, मखी, मदुमखी और भ्रिंग आदी। चमकाता, पक्षी और अन्य पशू। निम्निचित्र परागण में साहिता के लिए गुंजन पक्षी की लंबी पतली चूँच और पतली पुष्पिये नलिकाओं का सह विकास को दर्शाता है। पराग, स्त्री केसर, संकर्शन यानी पारस परिक्रिया। सुयोग्य परागण द्वारा परागकण किसी जनन्चिद्र के मात्यम से एक पराग नलिका उत्पन करने हैं तू, वर्ती कागर पर अंकुरित होते हैं। परागकण के तत्व, अंडाशय में इस्थित, बीजान, बीजान्ड द्वारी शीर्ष तक पहुँचने के लिए पराग नलिका के मात्यम से गमन करते हैं। इसके पश्चाद पराग नलिका तंतु रूप समुच्च के मात्यम से एक सहाई कोशिका में प्रवेश करती है। दोरा निशेचन यानि दूइद निशेचन एक सहाई कोशिका में प्रवेश करने के पश्चाद पराग नलिका त्वारा जीव द्रव में दो नर युगमग अवमुक्त किये जाते हैं। एक नर युगमग अंड कोशिका की ओर गती करता है और केंद्रक के साथ संगलित होता है। इस तरह युगमग संलयन पून होता है। अन्य नर युगमक केंद्रिय कोशिका में इस्थित दूध्रुविय न्यूकली यानि केंद्रिती की ओर गती करते हैं और उनसे संगलित होकर त्री गुणित बनाते हैं। इस तरह इसे त्री सनलयन कहते हैं। निशेचन पश्च घटनाएं निशेचन पश्च घटनाओं में शामिल है ब्रून पोश का विकास बीजांड बीच के रूप में और अंडाशय फल के रूप में विक्सित होना। ब्रून पोश कोशिका बार-बार विभाजित होती है तथा एक त्री गुणित ब्रून पोश उतक की रचना करती है। इन उतकों की कोशिकाएं संदक्षित खाद्य समगरी से पूरित होती हैं और विकास शील ब्रून की पोशक्ता के लिए उप्योग की जाती हैं। ब्रून विकाज गोलाकार, हद्याकार तथा परिपक्व ब्रून के निर्मान के लिए युग्मनच प्राक ब्रून का समसूत्री विभाजन होता है। ब्रून की सनचना एक ब्रून में समाहित होते हैं, एक ब्रून ये अक्ष, दो बीच पत्र यानी डाइकोट में और एक एक बीच पत्र यानी मोनोकोट में। बीज पत्र के स्तर के उपर भ्राणिय अक्ष की प्रोटीन यानि एपिकाटील बीज पत्रोप्त्रिक होती है, जो प्रांकुर या स्तंब स्रे पर प्राया समाप्त होती है। बीज पत्राधार में बीज पत्रों के स्तर से नीचे बेलनाकार प्रोटीन जो की मूलांत सिरा या मूलच के शीर्शांत पर समाप्त होती है. बीज और फल का विकास निशेचित पीजांट बीज बनता है, अध्यावरन बीज का आवरन बन जाता है, जिसे बीज चोल कहते हैं. परिपक्व बीज दो प्रकार के हो सकते हैं, अल्पूमिनियस और घैर अल्पूमिनियस फल एक परिपक्व अंडाशे होता है, जिसके अंदर बीज होते हैं. अंडाशे की दिवार फल की दिवार यानि छिलके के रूप में पतल जाती है जिसे फल भित्ती कहते हैं मांसल फल के फल भित्ती में शामिल है अंता फल भित्ती यानि बीच के चारों ओर मद्दे फल भित्ती यानि मांसल भाग वाहे फल भित्ती यानि तौचा क्या आप जानते हैं? आईए हमने जो को सीखा उसे संक्षेप में दोहराएं। जानुधानी प्रक्रिया के बाद एक साथ कोश किये एवं आठ नुकली कृत ब्रून कोश का निर्मान होता है। परागन एक प्राक्रम है जिसमें परागन पराकोश से वारती कागरितक स्थानांतरित होते हैं। आवरित्ति बीजी दोहरा निशेचन प्रदशित करते हैं क्योंकि प्रतेक भून कोश में दो सनलयन, युगमक सनलयन तथा त्री सनलयन होते हैं। युगमनच भून तथा प्रात्मिक भून पोश कोश का भून पोश उतक गठित करती है। निशेचन के पश्चाद, अंडाशे, फल के रूप में तथा बीजान बीच के रूप में विक्सित होता है।